आज का वीडियो मैंने टॉप टेन स्पोर्ट्स बाइक के ऊपर बनाया है। मेरा प्रीवियस वीडियो जो था वो मेरा बजट बाइक के ऊपर था, जो डेली यूज़ में आप बाइक यूज़ कर सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। और आज का वीडियो मैंने स्पोर्ट्स बाइक के ऊपर बनाया है कि सबसे अच्छी स्पोर्ट्स बाइक आपको तीन लाख के अंदर में कौन सी मिल जाएगी। मैंने तीन लाख का बजट रखा है इस वीडियो में। अगर आपको प्रीवियस वीडियो देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन पर लिंक छोड़ दूँगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। K T M R C one twenty five शुरुआत वन ट्वेंटी फाइव से ही करते हैं तो वन ट्वेंटी फाइव आर सी मैंने रखी है ड्यूक की के टी एम की। ये बाइक आपको स्पोर्ट्स डिज़ाइन में मिलेगी जो कि आगे से थोड़ी झुकी हुई है। बाइक में लेकिन आपको एक डिसएडवांटेज मिलेगा कि आप इससे लॉन्ग ट्रिप नहीं कर सकते, आपके कमर में दर्द हो सकती है। आप इससे थोड़ी छोटी मोटी राइड कर सकते हैं। और पिलियन के लिए इस पर सीट इतनी अच्छी नहीं है, कंफर्टेबल सीट्स नहीं है इस बाइक पे। ये बाइक आपको ऑन रोड पड़ जाएगा one lakh seventy five thousand to one lakh eighty thousand के करीब आपको ऑन रोड मिल जाना चाहिए ये बाइक। इस बाइक में कोई इतना अच्छा लुक्स तो है ही, साथ में ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स नहीं है, बस ये डिसएडवांटेज है। माइलेज तो स्पोर्ट्स बाइक के कम होते ही हैं साथ में। लेकिन आप मेरी माने तो आप के टी एम की कोई 200 सीसी की बाइक ले लीजिए। अगर आपका बजट स्ट्रेच नहीं कर सकते आप तो आप इस बाइक को ले सकते हैं, क्योंकि पावरफुल ज़्यादा इंजन नहीं है, 125 सीसी का इंजन है। आप स्ट्रेच कर लेंगे तो ही ठीक है आपका बजट। ड्यूक 125 ये बाइक बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। मैंने आपको बताया जैसा कि R C two hundred one twenty five ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है, वैसे ये बाइक ज़्यादा कंफर्टेबल है उसके मुताबिक में। ये बाइक का भी माइलेज आपको वैसे ही मिलेगा, ठीक ठाक मिल जाएगा। इस बाइक को भी मैं बोलूँगा कि कंसिडर आप ना करें, क्योंकि 125 सीसी का इंजन है, वही पुरानी बात मैं आपको बता रहा हूँ। 125 सीसी का इंजन उतना पावरफुल नहीं है, बट इसके जो लुक्स है वो 200 इंस्पायर्ड है, ड्यूक 200 से काफ़ी अच्छी लुकिंग बाइक है। इसका भी ऑन रोड प्राइसेस जो मैंने आपको बताया था उसके आसपास लगभग आपको मिल जाना चाहिए। ड्यूक 200 KTM की तरफ से आने वाली बाइक है। इस बाइक को आप ज़रूर से कंसिडर कर सकते हैं। इसका इंजन भी सही है, माइलेज भी सही है, लुकिंग्स भी सही है, मतलब कुछ भी बेकार नहीं है इस बाइक पे। कंफर्टेबल सीट्स भी आपको मिल जाएगी। और ये बाइक का ऑन रोड मैं आपको बता दूँ तो टू लाख के करीब अप्रॉक्स मिल जाना चाहिए दिल्ली के हिसाब से ऑन रोड प्राइजेस। इस बाइक में कोई भी मतलब कि डिसएडवांटेज है ही नहीं। इस बाइक में मैं हर चीज़ पॉजिटिव रखूँगा। लेकिन मैं एक बात बता दूँ, के टी एम की मेरे को एक बात अच्छी नहीं लगती कि वो साइलेंसर थोड़ा छोटा देती है, बड़ा दे तो अच्छा लगेगा। मेरे पर्सनल ओपिनियन में मैं बोलूँ तो के टी एम को छोटी बाइक्स में साइलेंसर थोड़ी मतलब लंबी निकाल देनी चाहिए, वो थोड़ा स्पोर्टी फील कराता है बाइक का। साइलेंसर नहीं रहेगा तो अच्छा नहीं लगता है, पर्सनल ओपिनियन मैं अपना बता रहा हूँ। K T M R C two hundred, ये भी वन ट्वेंटी फाइव सी सी के जैसे सीटिंग कंफर्ट इसका इतना अच्छा नहीं है। इंजन आपको तो ठीक ठाक मिल जाएगा, इंजन इसके हिसाब से ठीक है, लेकिन इसकी इंजन के हिसाब से तो मैं पॉजिटिव रखूँगा, लेकिन सीटिंग कंफर्ट इतना अच्छा नहीं है। पीछे की जो पिलियन राइड है उसको बेकार लगेगा, बैक पोजीशन आपकी ठीक नहीं रहेगी, बहुत ज़्यादा झुका झुका आपको फील होगा इस बाइक में। तो इस बाइक को आप अगर आप शौक़ से चलाना चाहते हैं, हवाबाजी करना चाहते हैं, तो आप इस बाइक को कंसिडर ज़रूर कर सकते हैं। अगर आपको डेली यूज़ में निकालनी है तो फिर आप इस बाइक को कंसिडर ना करें तो ही अच्छा है, बिकॉज़ इसकी जो सीटिंग कंफर्ट है बहुत बेकार है। पर्सनली मेरे ओपिनियन में तो बहुत ही ज़्यादा बेकार है। मैंने इसको ट्राई किया था बैठ के, लेकिन बड़ा बेकार लगा मेरे को उसका सीटिंग कंफर्ट। के प्राइसिंग के बारे में बात कर ले तो ऑन रोड 2.4 लाख रुपीस का आपको मिल जाएगा ये, और ड्यूक भी इसके अप्रॉक्स आपको मिल जानी चाहिए। की सीरीज़ को अब बंद करते हैं, अब आते हैं बजाज की सीरीज़ पर। Bajaj Pulsar R S two hundred, ये टू हंड्रेड सी सी का इंजन मिलेगा, के टी एम जैसी लुक्स है, बट ये उससे ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स के साथ आती है। पर्सनली मैंने इसका देखा है बैठ के, अच्छा लगा मेरे को। इसका सीटिंग कंफर्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसकी जो फ्रंट सीट है वो तो और ज़्यादा कंफर्टेबल है, उसके मुताबिक मैं बता रहा हूँ। आप इस बाइक को ज़रूर से कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपको इसका B S six twenty twenty one का रिव्यू देखना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन पे लिंक छोड़ दी है, आप वहाँ से इस बाइक का रिव्यू देख सकते हैं। मैट ग्रे और वाइट, वाइट कलर की होगी वो बाइक, आप उसको देख सकते हैं, बजाज की बाइक है। कि ऑन रोड प्राइसेस के बारे में बात करें तो one lakh seventy five thousand से लेके क्या पता आपके सिटी में टू लैक्स तक भी जा सकता है। मैं आपके बता रहा हूँ टू लैक्स लास्ट है इस बाइक का price on road. Honda Hornet, ये बाइक आपको होंडा की तरफ से आने वाली बाइक है। रेप्सॉल एडिशन करके एक वेरिएंट आता है इसका, जो कि स्पोर्टी लाइन है, जो अभी आपके स्क्रीन पर था और वापस से शो होने वाला है। तो और एक इसमें सिंपल वेरिएंट मिल जाता है, यही है रेप्सॉल एडिशन। सिंपल वेरिएंट जो मिलता है वो भी आपको one lakh seventy five thousand to two lakhs मिल जाना चाहिए ऑन रोड, मैं बता रहा हूँ दिल्ली के हिसाब से। होंडा का ट्रस्ट और होंडा का सर्विस सेंटर ये सब बहुत ही अच्छा है। के टी एम के बजाय आप इस बाइक को ज़रूर से प्रेफर करें, क्योंकि के टी एम में आपको डबल स्टैंड जैसा कोई फीचर नहीं मिलता है, जो कि इस बाइक में आपको ज़रूर से मिल जाता है। और होंडा का ट्रस्ट, होंडा का लोगो, ये सब तो है ही। के टी एम का उतना ट्रस्ट हम नहीं कर सकते हैं, अभी थोड़ा न्यू कंपनी है। आप इस बाइक को ले तो उसके मुकाबले थोड़ा बेस्ट है, क्योंकि बेस्ट लुकिंग है उस बाइक से। तो पर्सनली मुझे तो लुकिंग उसकी अच्छी लगती है के टी एम की से, के टी एम से। और इसमें आपको बड़ा साइलेंसर भी मिल जाता है, जो कि थोड़ा स्पोर्टी बना देता है इस बाइक को। तो आप इसको ले सकते हैं तो बेस्ट है।
अब अगली बार के बारे में बात कर लेते हैं तो वो है पल्सर 125। ये नियॉन मैं बता रहा हूँ 125 नियॉन। इसमें आपको तीन वेरिएंट्स मिल जाते हैं, ड्रम ब्रेक, डिस्क ब्रेक और आपको एक स्प्लिट सीट करके आता है, जो कि स्प्लिट सीट रहेगी, मतलब एक सीट उठी हुई रहेगी जैसे के टी एम जैसी बाइक के रहते हैं, वैसे इसकी भी एक सीट उठी हुई आती है। और एक आती है सिंगल सीट, जो कि जैसे सिंपल बाइक होती है ना, पहले पल्सर आती थी उसमें आपको सिंगल सीट मिलते थे, वैसे ही सीट इसमें मिल जाएगी आपको एक। ये 125 सीसी का इंजन आपको वन, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड करीब मिल जाना चाहिए शायद से, मैं बता रहा हूँ गेसिंग में, मेरा ऑन रोड प्राइस इसी है। अब बात कर लेते हैं पल्सर 150 के बारे में। ये भी उसी के जैसे स्प्लिट सीट करके भी एक वेरिएंट इसका भी आता है और इसमें तो ज़्यादा स्प्लिट सीट ज़्यादा बिकती है। और इसमें आपको disc plus dual channel ABS भी मिल जाता है। रियर भी डिस्क का ऑप्शन नहीं मिलेगा, रियर में ड्रम ब्रेक का ऑप्शन ही मिलेगा। इस बाइक का on road prices one lakh twenty two one lakh fifty तक पड़ जाएगा आपको ऑन रोड प्राइजेस। इस बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिलता है, सिंगल सीट का ऑप्शन नहीं मिलना चाहिए, अब नहीं मिलता है, पहले मिलता था लेकिन अब नहीं मिलता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है, डिसकंटिन्यू होने के अब बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं उसके। ये बाइक में बस 150 सीसी का इंजन जोड़ दिया है और नाम दे दिया है, वैसे उसी के जैसे लुकिंग्स है इस बाइक की। बुलेट, अब बुलेट तो कोई स्पोर्ट्स बाइक है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने इसका नाम ले लिया है। रॉयल एनफील्ड्स के तरफ से आने वाली बाइक है। इस बाइक का आपको स्टैंडर्ड वेरिएंट मिल जाएगा 3 लाख तक में आने वाली वेरिएंट तो आपको क्लासिक 350 भी मिल जाएगी, लेकिन स्टैंडर्ड वेरिएंट के बारे में बात कर लेते हैं तो वो आपको 1,50,000 से स्टार्ट होता है, जो कि kick, kick start with drum brake आएगा। और इसमें एक आता है kick start with disc brake और एक आता है सेल्फ ई एस, मतलब self start with double disc और सिंगल डिस्क, ऐसे करके भी आता है। और 350 के बारे में तो पता ही है, क्लासिक 350 के बारे में आपको, उसमें किक का ऑप्शन नहीं है, सेल्फ सेल्फ का ऑप्शन मिलेगा। किक का भी ऑप्शन है, लेकिन किक आप अलग से नहीं ले सकते, मतलब कि जैसे इसमें आपको सेल्फ का भी ऑप्शन मिल जाता है और किक का भी ऑप्शन मिलेगा। ये बाइक का ऑन रोड प्राइस मैंने बता दिया है, 1.5 लाख से स्टार्ट होगा और 3 लाख के अंदर में आपको मिल ही जाएगा ये बाइक। और अट्रैक्टिव कलर्स के साथ आती है ये बाइक, बहुत ही ज़्यादा शानदार बाइक है।
हीरो एक्सट्रीम 200S, इसमें आपको 200 सीसी का इंजन मिलेगा KTM के जैसे। ये बाइक KTM से थोड़ी कंफर्टेबल है, आर एस टू हंड्रेड से कंपेयर में नहीं ले सकते क्योंकि आर एस टू हंड्रेड उससे ज़्यादा कंफर्टेबल है। ये बाइक हीरो की तरफ से आती है। इसकी जो फ्रंट लुक है मेरे को लगता है कि ज़बरदस्ती इसको स्पोर्ट्स लुक दिया गया है, मेरे को फ्रंट लुक इसकी उतनी पसंद नहीं है। अब बैक का थोड़ा बहुत तो ठीक लगता है इस बाइक में। ये बाइक की मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत ही कम है और रीसेल वैल्यू तो होंडा हीरो की तो बहुत अच्छी ही है। इसमें आपको डबल डिस्क ब्रेक का भी ऑप्शन मिल जाता है और काफ़ी अट्रैक्टिव कलर्स भी मिल जाते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इंस्टाग्राम की आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much.